आप्रिये बच्चों इसके पूर्वं लोग, विभिन कोणों के त्रिकॣमिति अन पातों के मान के बारे में पढ़ चुकते हैं अब हम विभिन ठीकॣमिति अनपातों का प्रतिय चतुर्थांस में पहनेए दूसे तीसरे चौथे में क्या चिन्ण बढरें पढ़ेंगे आजए देखते हैं कि आज और अज्ट कर वो रिपिए अनड़ पाथो का कि विभिन्न चतुर्थांसु में चिन आये हुम एक इकाही मात्रा कवरित खीशते हैं एक विद्खीचा इसकी त्रिज्जा एक सेंटिवीटर या एक मात्रक कुछ भी हो सकता है एक आई मात्रक कुछ विद्गिज्गा कर यद्ग्ध्ट इसका केंद। जिसका के एंड़ जीरो कमो जीरो है खीचा ठीचा एकाई मात्रक अब्रुट खीचा जिसका के एंड़ जीरो कमो जीरो है यह वाई एक्सिस वाई डैश एक्स डैश एक्स एक्स इसकी पर पर कोई बिन्दू पी लेते हैं कि एक हम अभी कि पी को कि एसे जो यहां मुर्म बिन्दू और से जोड़ दीजिए अगर हम इसी के ठीक अपोजिट इस चतु फ्राइस में यहां पर जीरो कामा जीरो यह जो बिन्दू होगा एक कामा माइनस पी इस चतु फ्राइस पर अगर कोई बिन्दू नहीं आ जाए इसको हम माइनस एक कामा भी और इस चतु फ्राइस में कोई बिन्दू अगर नहीं पर एट तो कि माइनस एक कामा माइनस और कि इसको अगर पीवन कह देए इसको पीटू कह दे इस बिन्द को पीठी कह दे इसको पीफॉर कि अब आप देखे यहां पर यह एक मांट रखाए एक अगर यह एक्स है आपका थि यह इधर के और यह माइनस एक्स होगा अब आप यहां चित्र में चित्रा नुसार इस पॉइंट को एम कह दीजिए चित्रा नुसार साइन एक्स की व्यमूर क्या होगी साइन एक्स परावर क्या होता है मम बटे कर्ण यह अब आप निद्शान जमेंति से जानते हैं अगर यह यहां से ओम दूरी यहां पर होगी से ओम दूरी a होगी और पी अम दूरी b होगी तो मम अम आपका यहांनी बी और कन एक्स एक बराबर चौकर्ण मम यह असनुतising breadASON संद्धा आधर हम बटे कर्ण दूर्ट कर्ण अधार आतटे कर्ण है इन बटे यह आपके पास दो चीजे हो गई यह इसको आप ऐसे कह सकते हो साइंस वराबर लिए और कॉसेक्स備 ए और की स्काइब तैने क्ष्वच्वराबर तो कॉ्टेक्स अधार बटे नम एपॉन भी सेक एक्स वण अपॉन कॉस एक्स या कर्ण बटे अधार तो कर्ण एक बटे अधार ए और कॉसेक एक्स कर्ण बटे नम वान अपॉन भी अब आप इसका चिन्द देखिए कैसे होता है या नयान दीए हर जटुक था इसमें मांगेजिए यह साइम कोस टैन कोट सेक हुआ है यह हुआ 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 है गँर्युक तो देखिए यह परबाट फंस यह दूसा ची पुर्थांस कोट फंस और यह चौस बसाट फंस अब पहेनलेartearte Sometimes यहां पर पहेनलेartelege defence से यही दिखें ज़र्ण ऑर भी दोनों Positive रहे बी पॉश्टिव यहां पर ए नेगेटीव बी पॉश्टिव यहां ए नेगेटीव और बी भी नेगेटिव और यहां किसा करें है ए ओ पॉश्टिव बराबर होता है वी साइन एक्स प्राबर बी तो बी का मान यह बी दोनों पाश्टिव है यहां सब रखेंगे यह फुर्स्ट में सभी पाश्टिव आजएगे और यह आगें यहां पर A नेगेटीफ है second अगेटीफ है наш जाव सिकरेंद ए निगेटीव आगेटीफ में जा पर आगेटीव नेगेटीव diffic Dh Yuri Gaon यहां यहां फरोगद कने फिर दाथ थाइड में क्या है थाइड में दोनों माइनस है तो दोनों माइनस मींस ये साइन में बी माइनस में है तो ये निगेटिव ये भी ए निगेटिव है ये और वी दोनों निगेटिव है तो माइनस माइनस कटके पॉश्टिव हो जाएगा ये पॉश्टिव और ये पॉश्टि यहां पर बी निगेटिव हो जाएगा और यहां पर यह पोश्टिव होगा आप याद रख सकते हैं कि इसको ऐसे भी याद किया सकता है कि पहणे चतुर्तान। appelle सभी positive आप positive हम उसको बताते हैं कि कैसे इसको याद रखेंगे पहानमattend I positive दूसरे में आपका है दूसरे में Ugh sign कौसDIO पॉस्टिब तीशे में । ए कोट उ चौथे में कॉस और से इस चीज को और अच्छे से समझने के आईए हम आपको बताते हैं इस चीज को ऐसे समझे कि यह जीरो डिग्री इन अब्वे डिग्री यह एक सब्सक्राइब यहां पर आप जो है इसमें साइन आपने देखा विच्छिन के इसाब से साइन कॉस टैन कॉट सेक कॉसे सभी पॉश्टिव सबका मान यहां पर इस चतुर्धास में पॉश्टिव होता है इस चतुर्धास में यानि आण इस चतुर्धास में सेकेंड में आपने क्या देखा था सेकेंड में सिफ़ साइन और कॉसे साइन पॉस्टिव कॉस्ट निगेटिव टैन निगेटिव कॉट निगेटिव सेक निगेटिव कॉसेक पॉस्टिव यानि इसको हम एस साइन और इसका रेसिपो कम यानि विद्क्रम वन अपॉन साइन यानि कॉसेक पॉस्टिव तीस्वे चतुर्थांस में आप ने देखा 10 और 3 पॉष्ट्ट्व होते हैं यहां ते साइन, साइन, निगेटिव, कॉस निगेटिव, ते न पॉष्ट्ट्व, कॉष्ट्व, कॉष्ट्व, शिक निगेटिव कॉस इसको टी टीमी स्टैन और इसका रेशी प्रोकर्म यानि टैन और इसका विद्कम कॉट पॉश्टिव इसमें जो है साइन इसमें सेक और कॉस कॉस और सेक पॉश्टिव होते हैं साइन निगेटिव कॉस पॉश्टिव टैन निगेटिव कॉट निगेटिव इसको, सी से डिनोल करते हैं एस टी सी का मतनब बहुत समोग ऐसे भी आज़ रख सकते हैं ए सभी स मने साइन हो उसका रेश्ट पोकर पी वाने जो है टैन और रेश्ट पोकर भी रेश्ट पोकर नहीं टैन और कॉर्ट सी मैनने स्कॉस और वाउस और इस्टूडेट्स और टिकेट्ट से यहांद यर्ट स्प्रिण संगाट उज्यर्स किसे भी इसको याद रेखा जा सकता है एक जो आप मोर्म है अश्चा मतलब यहांपर चाइब साइन वन अपन साइब पी मतलब यायन यह निकासिप 10 and 1 upon 10 माने cot और C का मतना वे cos and 1 upon cos माने set यानि पर हमें ये सभी positive दूसरे में sign और 1 upon sign यानि gossip positive 10 और 5 positive cos यहां पर 4 में cos और set positive एक चीज़ और इस सब्सक्राइस में इसमें अगर theta को noon कोड माने माना theta जो है 0 से pi by 2 के बीच में 90 के बीच में है theta को यहां परेगा और 90 minus theta अगर noon कोड को 90 से घटाएंगे तो भी इसी में परेगा इसके बाद 360 plus theta यह भी इसी में परेगा और इसके अरावां कर कई चक्कर काट किया है ऐसे देखी यह साथ कौन भी इसी में आएगा यह एन गुड़े 360 plus theta यह सारे कोड इसी चतुर्थांस में पढ़ेंगे इस चतुर्थांस में कौन से कौन पढ़ेंगे यह द्यान दखिए इसमें पढ़ेगा 90 plus theta और 180 minus theta यह हमें कौन इसमें पढ़ेंगे इसमें कौन कौन से कौन पढ़ेंगे इसमें इसमें 180 plus theta और 270 minus theta इस चतुर्थांस में कौन से कौन पढ़ेंगे इसमें पढ़ेंगे एक तो उल्टा घूमेंगे एन इक मापाइस घूमेंगे माइनस theta आमने कौन इसमें पढ़ेंगे कि दूसरा 270 नस थीटा की कौन पढ़ेंगे और इसके बाद 360 माइनस theta की कौन पढ़ेंगे और एन गुड़े 360 माइनस theta के भी कौन इसमें पढ़ेंगे तो आपके पास एक दो तीन चार पांच छे साथ ताट नौ दरस गया तो यह सारे कौन आपको यह भी आगरतना है कि कौन सा कौन किस चतुर्थांस में पढ़ रहा है tapi कित्र्कॉलमिटी अनपाथ में यहन्धी कोई उड़ा हो तो उसका मान गयाग गया सके अब इसका इसका मान गयाक करने कि accurate आप त्षी त्ससिएंस यह और देखते हैं जैसे कि जब किसी त्रिकोर्मीती अन्पात के यहां पर हम बताने जाए कुछ रूम से इसको याद रखेंगे नियम जब किसी त्रिकोर्मीती अन्पात के कोण के साथ 90 अंस या 270 अंस जुड़ा हो जब किसी त्रिकोर्मीती अन्पात के कोण के साथ 90 अंस या 270 अंस जुड़ा हो तब क्या होता है तब देखिए साइन अगर है तो साइन का कॉस में पर्योर्टन हो जाता है और इसका पर रह दी है तो कॉट में हो जाता है और Japanese कॉट रहे हैं तो इसका तैयन में पेइदा हो जाता है जहिए चिसक्प कॉषटन आफे कोषेक्प प्रस्पा यह याद रक्षेरेख कि अगर जैसे एक्जाम्पल अभी अच्छा और चीजें भी बताएंगे दूसरा नियम यह कि इसी में यदी कि तब कि यह परिवर्तन होता है कि यदी त्रिकौन मित्य कि अनपात के कौन के साथ 1808 या 360 हंस डुड़ा है तो तो को मित्ये अनपात वही रहता है जैसे है तो सेख ही रहेगा कॉसेख है तो कॉसेख ही रहेगा और एक तीसरे नियम यह है कि जब किसी त्रिकोन मितिय अनुपात के कोण के साथ त्रिकोन मितिय अनुपात कि कोण के साथ नब्य अन्स एक सवसी अन्स दो सो सक्तर अन्स या तीसो साथ अन्स जुड़ा है तो मान उसका मान निक्ते समय चिन जो है चिन चिन का मतलब पॉस्टिव या निगेटिव धन या दिन चिन यह देख कर नगाते हैं कि कोण किस चतुर्थांस में है यह हमारा जो कोण है अब इक्जामपल कोण किस चतुर्थांस में है यह देखके नगाते हैं उदावन देखे जैसे साइन एक्सरसी प्रस थीटर अब एक्सरसी जुड़ा है यहां पर एक्सरसी में आपने कहा कोई पडिखता है है नगी नभी यह मान पूरा नहीं हुआ यह मान तब पूरा होता है यह कोंड का हम आपने देखा था वी तीसरे में सिन contributor किया होता है माइनस इसका मानों गया माइनस सई जीना ऐसे ही मानोस सब्सक्रेंस सेख क्या होगा यहां पर देखें सेख का कॉसेख को सेख थीटा ऐसे लिख दीजिए लेकिन यह कहां है तीसरे में सेख क्या होता है माइनस इसमें यह माइनस हो गया इसी तरह से आप और भी निख सकते हैं जैसे की काट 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 हो जाएगा अब यह कौन कहां है यह कौन है चौथे में तो चौथे में क्या होता है माइनस इसमें इसका मान माइनस टेन थीटा ऐसे ही आप बहुत सारे और भी मानने सकते हैं जैसे की सी कोस नगवे Popas ثीटा अब यहां पे पहले तो नगवे है तो कौστ क्या हो जाएगा साइन तीटा और चौकि यह बीचों रूरसरे में है दूसरे में कौस क्या होता है माइनस इसका मान माइनस साइन थीटा तो उस तरह से ये आप कर सकते हैं और इसमें कई कोण इसके सूत्र बनते हैं वो आपको हम एक दो बता रहे हैं बाकी आप करिएगा कैसे करते हैं आईए इस नियमों के अंसार जैसे कि पहला एक एक जैसे साइन नब्वे माइनस थीटा नब्वे माइनस थीटा नब्वे है तो कॉस थीटा हो जाएगा और चुकि यह प्रफम में है कोण तो प्रफम में सारे कोण सभी तिकुर्मितियान पाथ पाश्चिव होते हैं इसलिए धन अत्मन ऐसे ही आप कॉस नब्वे माइनस थीटा इसका मान कुछ और सेख कि 90 मैनस थीटर और को सेख 90 मैनस थीटर यह माला आप दिखेंगे और कि दूसरा इसे साइन यहाँ पर 95 थीटर के लिए यह यह क्या हो जाएगा चुक्कि नब्बे है तो स्कॉस थीटर और दूसरे में साइन पॉस्टी होता इस नहीं दनात्म आएसे ही बाकी छहों में पर पांचों और सिस एसे तीसरा साइं एक सी माइनस तीटर यहां पर यहां आए कॉस का बता दे कॉस एक सबस्क्राइब तो कॉस को सी रहेगा नेकिन ये second में cause negative होता है यह minus cause theta ऐसे बाकी six पाँच और आप निखेंगे डिखेंगे छोथा जैसे कि आईए जैसे चोथे में एक बता दे रहे है एक्सोषीप में तुर एक्सोषीप मेस तुर जोड़ा है यहां यहां पर है तो 10 का 10 ही रहेगा और थार्ड में 10 पॉश्टिव होता है इसने धनात्मक यह पॉश्टिव 10 थीटा ऐसे ही पाकी सेस्ट आप करेंगे पांचवाँ कि मानेजेगी सेक 270 माइनस थीटा 270 में तो सेक का कॉसिक हो जाएगा और यहां पर यह तीसरे में है तो तीसरे में सेक माइनस होता है इसने माइनस को सिक थीटा सेस पांच आप करेंगे और देखिए मानने यह आपके पास sin minus theta अब minus theta आपका जो है चोथे में है तो चोथे में sin minus होता है इसने minus का sin theta ऐसे ही जैसे कि एक और बता दें इसमें tan या cos का आई cos minus theta बराबर चोथे में cos positive होता है तो यहाँ पे और यह theta का theta ही रहेगा तो यह minus sin minus हो जाएगा plus का cos theta यह रहेगा यहाँ परचिन और साथवाँ sin 270 plus theta 270 है तो साइन का cos और चूँकि चोथे में है तो चोथे में minus minus हो जाएगा जो नियम बताए उसी के अंसार आप लिखेंगे ऐसे ही आठवाँ आप देखते हैं जिसे sin 360 minus theta तो 360 minus theta तो यहाँ पर 360 है तो साइन रहेगा और चूँकि यह चोथे में है इसलिए minus और भी देख सकते हैं sin n गुले 360 minus theta तो यहाँ पर भी वही चीज़े चोथे में है और 360 है तो यहाँ पर साइन का साइन ही रहेगा चूँकि यहाँ 360 है तो साइन का साइन ही रहेगा और चूँकि चोथे में इसने निगेटिव तो माइनस का साइन थीटा और यदि साइन गुडे 360 तो 360 है तो साइन रहेगा और चूँकि पहमे में पहमे में positive या सिर्फ साइन 360 में थीटा होता यह हो जाता 360 है तो साइन रहेगा और चूँकि फर्स्ट में है तो यह positive इस तरह से हमने एक एक सब के बता दिए हैं सबके पांचों बाकी से स्लिकूर्मिती अनपाथ के नहीं यह आपसूत निखेंगे सेक्स नश्ट वीडियों में